हेलो डियर लर्नर, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः Special Education MCQs Marathon Class 12 यानी कि 12वीं मैराथन क्लास में, जो कि आपके विभिन्न प्रकार के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही उपयोगी है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप लाभ ले सकें। एग्ज़ाम भी आपका बहुत ही नज़दीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथ ही Telegram Channel का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे क्लिक करके Telegram Channel से ज्वाइन हो सकते हैं ताकि आप वहां से जो भी पीडीएफ्स हैं एमसीक्यूज़ की वो प्राप्त कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ये रहा आज का हमारा पहला सवाल जो आपके सामने है। इससे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें एंड ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले ऐसे ही महत्वपूर्ण और यूज़फुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप ऐसे ही लाभ उठाते रहें और एग्ज़ाम को क्रैक करते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आज का हमारा पहला सवाल जो कि 851 से स्टार्ट होगा, 850 तक हो चुका है, जिसमें से क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। यानी कि दो कथन है हमारे पास, जिनमें से पहला कथन है कि दिव्यांगजन के प्रति गलत धारणाएं व्यक्ति के गुरूर के कारण हैं। कथन दूसरा कि दिव्यांगजन के प्रति गलत धारणाएं व्यक्ति के जागरूक न होने के कारण है। अब यहाँ पर देखिए दो कथन हैं, इन दोनों कथन में हमारा सही क्या है, तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन एक गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 851 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. C क्यों सही है? इसमें लिखा है केवल कथन पहला गलत है, क्योंकि पहले कथन में लिखा है दिव्यांगजन के प्रति गलत धारणाएं व्यक्ति के गुरूर के गुरूर के कारण थोड़ी होती हैं। जो दूसरा ऑप्शन है वो सही है, क्योंकि वो जागरूक नहीं होते उस क्षेत्र में, इसलिए ऐसा है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है आठ सौ बावन कि यदि कोई बच्चा कभी-कभी पठन, लेखन एवं गणना करने में कठिनाई उठाता है तब उसे कहते हैं। ध्यान रहे, शब्दों का ध्यान रखिए। यदि कोई बच्चा कभी-कभी तो उसे क्या कहेंगे? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रतिभाशाली बच्चा, ऑप्शन बी सामान्य बच्चा, ऑप्शन सी अधिगम अक्षम बच्चा, ऑप्शन डी शैक्षिक रूप से पिछड़ा बच्चा। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ बावन का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. अब बोलेंगे सर क्यों, एक बात बताइए, आप भी कभी-कभी गलती करते हैं ना, तो कभी-कभी गलती करने पे किसी को अधिगम अक्षम थोड़ी कह देते हैं, तो भी तो सामान्य ही रहता है। कभी भी अक्षमता, डिसेबिलिटी, हैंडीकेप किसी कंटिन्यूटी को दर्शाता है। अगर लगातार कोई समस्या है, अगर यहाँ से कभी-कभी हट जाता कि यदि कोई बच्चा ऐसी ऐसी कठिनाई उठाता है तो उसे अधिगम अक्षम बच्चा कहते हैं, लेकिन जब कभी-कभी जुड़ा है इसलिए हमारा उत्तर सामान्य बच्चा हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, शब्दों का ही हेर फेर है और इन्हीं चीज़ों पर हम सीधा सा पढ़ लेते हैं कि लिखने पढ़ने गणना करने में दिक्कत है, सीधा सा मतलब है लर्निंग डिसेबल्ड बच्चा, ये बिल्कुल नहीं। तो क्वेश्चन को पढ़िए, समझिए, तब जा कर के उत्तर क्लिक करिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरपन जो आपके सामने है कि यदि किसी व्यक्ति को बंद जगह में समस्या होती है, होता नहीं कि जैसे कमरा बंद हो गया, किसी दूसरी जगह चला गया तो मतलब अब बंद जगह है, चारों तरफ से घिरा हुआ है, तो उसके अंदर किस तरीके की दुर्भीति है, यानी ऐसी कौन-कौन सी इंडिफरेंसेस है उसके अंदर। हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A kenophobia, option B claustrophobia, option C oneirophobia, option D aerophobia. तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरपन का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्या सही है? क्लाउस्ट्रोफोबिया। क्यों? क्योंकि इसी के कारण से जब हम बंद जगह में होते हैं तो हमें समस्या होती है। अब देखिए, अब आपके सामने है क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौवन। ये क्या कहता है कि विकलांगजन अधिनियम कब लागू हुआ? आप तो सोचते हैं कि पर्सन विद डिसेबिलिटी जो उन्नीस सौ पंचानवे में बन गया, बहुत बढ़िया, लेकिन लागू कब हुआ? तो आठ सौ चौवन के हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्तानवे, ऑप्शन डी टू थाउजेंड यानी कि दो हज़ार। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौवन का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer उन्नीस सौ छियानवे में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचपन। आठ सौ पचपन क्या कहता है देखते हैं कि श्रवण बाधित विद्यार्थियों के लिए कैप्शनिंग क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए वीडियो में आवाज़ का होना, ऑप्शन बी वीडियो में आवाज़ के साथ साथ शब्दों एवं वाक्यों का दृश्य होना, ऑप्शन सी ऑडियो रूप में कैसेट्स का होना, ऑप्शन डी वीडियो में केवल चित्र का होना। तो क्वेश्चन नंबर 855 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ध्यान रखिए हमारे पास चार ही ऑप्शन होते हैं जिस समय हम एग्जाम दे रहे होते हैं और उन्हीं में से हमें बेस्ट ऑप्शन को चूज करना होता है। फिलहाल यहाँ पर option B is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 856 जो आपके सामने है, देखते हैं क्या कहता है कि भीषिका विकृति किसका एक प्रकार है? भीषिका विकृति मतलब पैनिक डिसऑर्डर। जो पैनिक डिसऑर्डर है किसका एक प्रकार है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए अधिगम क्षमता यानी कि लर्निंग डिसेबिलिटी, ऑप्शन बी स्वलीनता स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर यानी कि जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर होता है, ऑप्शन सी चिंता विकृति यानी कि एंजाइटी डिसऑर्डर, या फिर ऑप्शन डी खाना विकार यानी कि जो ईटिंग डिसऑर्डर होता है। क्वेश्चन नंबर आठ सौ छप्पन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. ये एंजाइटी डिसऑर्डर का एक प्रकार का प्रकार है जो पैनिक डिसऑर्डर है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। कोई भी सवाल किसी भी एग्जाम में किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, आपसे पूछ के तो सवाल बनते नहीं है, तो ये बात ध्यान में रखने की चीज़ें हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तावन देखते हैं अब कि विकलांगता के कारणों का पता लगाने के लिए सर्वेक्षण, जांच और अनुसंधान किया जाएगा, यह विकलांगजन अधिनियम के किस अध्याय में कहा गया है? यह भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है। सारे अधिनियम, लगभग अधिनियम से रिलेटेड आपको थ्योरी रिलेटेड वीडियो बनाई जा चुकी हैं, आप जाइए प्लेलिस्ट में सभी मौजूद हैं और पूरी जानकारी लीजिए। फिलहाल आठ सौ सत्तावन का देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन से, ऑप्शन ए अध्याय चैप्टर यानी कि टेन में, अध्याय चैप्टर यानी कि फाइव में, सी अध्याय चैप्टर यानी कि फोर में, ऑप्शन डी अध्याय चैप्टर यानी कि थ्री में। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तावन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, chapter four में ये बात कही गई है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ अट्ठावन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ सौ अट्ठावन जो आपके सामने है, थोड़ा छोटा बड़ा करना पड़ता है आप लोगों की सुविधा के अनुसार। हम्म, ठीक है। अब देखिए आठ सौ अट्ठावन क्या कहता है कि शून्य अस्वीकृति का अर्थ है। आप हमेशा शब्द सुनते हैं, बोले साहब जीरो रिजेक्शन क्या है, जीरो रिजेक्शन क्या है, तो देखते हैं इसको क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए एक भेदभाव है, ऑप्शन बी सभी के लिए समान दृष्टिकोण है, ऑप्शन सी सभी को शून्य रूप में स्वीकार करना है, ऑप्शन डी केवल शैक्षिक परिदृश्य में समानता। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ अट्ठावन का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, कहता है कि सभी के लिए समान दृष्टिकोण है। जीरो रिजेक्शन, देखिए जब रिजेक्शन मतलब नहीं स्वीकार करने का परसेंटेज जीरो होगा तो स्वीकार करने का हंड्रेड परसेंट होगा, समान दृष्टिकोण होगा, इसलिए option B is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनसठ क्या कहता है, देखते हैं हम। कहता है कि एनाल्जेसिया का अर्थ है, ज़्यादातर डी ट्रिपल एस भी ऐसे ही सवाल पूछता है, किसी न किसी का अर्थ पूछ लेगा और हम लोग परेशान हो जाते हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। एनाल्जेसिया का क्या अर्थ है?
हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, रोगी के शरीर में अति संवेदनशीलता का होना, हाइपर सेंसिटिविटी। ऑप्शन बी, रोगी के शरीर में दुख या दर्द के प्रति कोई संवेदनशीलता का ना होना। ऑप्शन सी, हाथों का शून्य हो जाना। ऑप्शन डी, अंग का कटना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनसठ यानी कि 859 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्या कहता है? रोगी के शरीर में दुख या दर्द के प्रति कोई संवेदनशीलता का ना होना। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 860। बहुत ध्यान से समझिए और जानिए, क्योंकि एग्जाम में किसी भी तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 860 को क्या कहता है कि दिव्यांगता के क्षेत्र में मानव शक्ति का, मानव शक्ति विकास का अर्थ है। कहते नहीं कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करते हैं, तो इसका क्या अर्थ है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, पुनर्वास व्यवसायिकों का निर्माण। ऑप्शन बी, व्यक्ति का संज्ञानात्मक विकास। ऑप्शन सी, विशेष शिक्षकों में सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास। ऑप्शन डी, सामाजिक कार्यकर्ता का निर्माण। क्वेश्चन नंबर 860 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. क्या कहता है? पुनर्वास व्यवसायिकों का निर्माण, in creation of rehabilitation professionals. वही पुनर्वास के क्षेत्र में मानव संसाधन है, जैसे special educator, speech therapist, audiologist या जो भी इस क्षेत्र में होते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 861 क्या कहता है। बेहतरीन सवाल है और ये सभी सवाल आपके क्लियर हो जाएंगे यदि आप थ्योरेटिकल वीडियो देख लेंगे। देखते हैं 861 क्या कहता है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी योजना राष्ट्रीय न्यास अधिनियम के अंतर्गत शामिल नहीं है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बढ़ते कदम, ऑप्शन बी नियंत्रण, ऑप्शन सी समर्थ, ऑप्शन डी प्रेरणा। तो क्वेश्चन नंबर 861 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्या कहता है? नियंत्रण। नियंत्रण कोई योजना नहीं है राष्ट्रीय न्यास अधिनियम के अंतर्गत। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ बासठ देखिए क्या कहता है कि साइकोलगिया का अर्थ है। आठ सौ बासठ क्या कहता है? साइकोलगिया का अर्थ है, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, इसमें व्यक्ति गंभीर एवं स्थायी तौर पर दर्द का अनुभव करता है। ऑप्शन बी, प्रेरणादायक अनुभव। ऑप्शन सी, एक पैर का क्षरण होना यानी loss of one leg. Option D, मनोबल गिरना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ बासठ का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. कहता है कि इसमें व्यक्ति गंभीर एवं स्थायी तौर पर दर्द का अनुभव करता है, उसे हम क्या कहते हैं? साइकोलगिया कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे पूछेगा नहीं, पूछ लेगा तो कोई बुराई नहीं है, इसलिए आपको जानना तो सब कुछ जरूरी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरसठ क्या कहता है। कहता है कि विकलांगजन अधिनियम में गंभीर विकलांगता का अर्थ है, मतलब अगर कोई बहुत ही सीवियर कंडीशन की विकलांगता है तो पीडब्ल्यूडी उसे क्या मानता है, कितने प्रतिशत की विकलांगता मानता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए साठ प्रतिशत या उससे अधिक, ऑप्शन बी चालीस प्रतिशत या उससे अधिक, ऑप्शन सी अस्सी प्रतिशत या उससे अधिक, ऑप्शन डी सेवेंटी फाइव परसेंट या अस्सी, पचहत्तर प्रतिशत या उससे अधिक। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरसठ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. क्या कहता है? अस्सी प्रतिशत या उससे अधिक।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौंसठ क्या कहता है। आठ सौ चौंसठ को भी हम देख लेते हैं। कहता है कि श्रवण यंत्र के संदर्भ में सही कथन है। हियरिंग एड जो है ना, उसकी वो एक मतलब उसका क्या अर्थ है, उसके संदर्भ में ये चार हमारे ऑप्शन से इनमें क्या सही है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केवल बोलती हुई किताबों को सुनने में सहायक है। ऑप्शन बी वातावरण की आवाज़ को घटाकर कर्ण में भेजना। ऑप्शन सी वातावरण की आवाज़ को बढ़ाकर कर्ण, कर्ण मतलब कान में भेजना। ऑप्शन डी आवाज़ को बनाना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौंसठ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, वातावरण की आवाज़ को बढ़ाकर कर्ण में भेजना। ये आपको थोड़ा ध्यान देना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर है आठ सौ पैंसठ जो आपके सामने है। आठ सौ पैंसठ क्या कहता है कि जठर शोथ, जठर शोथ का अर्थ है, जिसे हम मीनिंग ऑफ गैस्ट्रिटिस कहते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए ध्यान संबंधी समस्या, ऑप्शन बी मांसपेशीय समस्या, ऑप्शन सी अपच यानी कि इनडाइजेशन की समस्या, ऑप्शन डी बालों की समस्या। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ पैंसठ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, indigestion की समस्या, उसको जठर शोथ कहते हैं। ध्यान रखिएगा, छोटे-छोटे सवाल हैं लेकिन जब नहीं आते तो एग्जाम में दिन में तारे नजर आते हैं, इसलिए रात में ही देखिए और सीख लीजिए, बहुत ज़रूरी है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ छियासठ क्या कहता है, वह एट डबल सिक्स कि निम्नलिखित में से सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय क्या है, ये रिहेबिलिटेशन वालों का जितना भी कल्याण से रिलेटेड होता है सब जुड़ा रहता है मंत्रालय। तो इन चारों में से option A R C I जो कि आता है, option B I S L R T C जो कि आता है, Indian sign language research and training centre है, option C N C T E national council for teacher education है, option D N T A national trust act है। आप जानते हैं कि कौन सा नहीं आता। क्वेश्चन नंबर आठ सौ छियासठ का जो सही जवाब है option C is the correct answer. क्यों? क्योंकि एन सी टी ई जो है ये, अ, ministry of human resource development के अंतर्गत काम करता था, लेकिन अब मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स जिसे हम एम एच आर डी कहते हैं शॉर्ट में, अब वो एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया है, शिक्षा मंत्रालय हो गया है। ये भी आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ सड़सठ, आठ सौ सड़सठ क्या कहता है, इसके बारे में हम जानते हैं कि विशेष शिक्षा के क्षेत्र में हितधारकों के कार्य हैं। हितधारक मतलब क्या होता है, जो स्टेक होल्डर्स होते हैं उनको हम हितधारक कहते हैं, Hindi और इंग्लिश है ये। अब देखते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अधिकारहीनता की प्रक्रिया को अपनाना, ऑप्शन बी आलोचनात्मक दृष्टिकोण को अपनाना, ऑप्शन सी आवश्यक गतिविधियों को अपनाना, ऑप्शन डी तुलना करने की गतिविधियों को अपनाना। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ सड़सठ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. क्या कहता है कि आवश्यक गतिविधियों को अपनाना। अरे भैया आवश्यक गतिविधियों को ही तो अपनाएगा, सीधी सी बात है। हितधारकों की ये कार्य हैं, मतलब जो भी आवश्यक चीजें हैं दिव्यांग बच्चों के लिए, क्योंकि विशेष शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित है, इसलिए।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ अड़सठ क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर आठ सौ अड़सठ क्या कहता है देखते हैं हम। न्यूरोडर्मेटोसिस का अर्थ, न्यूरोडर्मेटोसिस का अर्थ क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पेट संबंधी विकृति, ऑप्शन बी घुटना संबंधी विकृति, ऑप्शन सी त्वचा संबंधी विकृति, ऑप्शन डी हड्डी संबंधी विकृति। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ अड़सठ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, त्वचा संबंधी विकृति है ये। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनहत्तर, एट सिक्स नाइन क्या कहता है कि दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम में कितने खंड हैं? है छोटा सा सवाल, लेकिन जब नहीं देखते, नहीं जाने होते तो हमें दिक्कत होता है। आप थ्योरी वीडियो देख सकते हैं जो आरपीडब्ल्यूडी का है, उसमें एक एक आपको दर्शाया हुआ मिलेगा, वन बाई वन चैप्टर्स और खंड आपको मिल जाएंगे। फिलहाल हम यहाँ पर देखते हैं कि दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम में कितने खंड हैं। क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनहत्तर, एट सिक्स नाइन, हमारे पास ऑप्शन चार है। ऑप्शन ए दो सौ तिरपन, ऑप्शन बी एक सौ पंचानवे, ऑप्शन सी एक सौ दो, ऑप्शन डी एक सौ दस। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनहत्तर का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. क्या कहता है? एक सौ दो खंड है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तर क्या कहता है कि कान की तीन हड्डियों मैलियस, इनकस और स्टेपिस के अन्य नाम क्या हैं? ये भी आपको जानना जरूरी है। कहीं से भी सवाल आ सकता है, बस आपको पढ़ना ही पढ़ना है। कहते हैं ना, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो करते रहिए, लगे रहिए। क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तर देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए हथौड़ा, निहाई और रकाब, ऑप्शन बी पश्च कपाल पार्श्विका ललाट, option C maxilla lacrimal zygomatic, option D scaphoid scaphoid lunate triquetral. है तो बड़े कठिन, लेकिन फिर भी इसमें से एक ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तर का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, A is the correct answer. ध्यान रखिएगा, आप नेट में भी खोजेंगे तो मिल जाएगा। फिलहाल सीखते रहिए। क्वेश्चन नंबर आठ सौ इकहत्तर देखते हैं अब क्या कहता है कि आश्रित व्यक्तित्व विकृति का अर्थ है। आठ सौ इकहत्तर देखते हैं, meaning of dependent personality disorder. अब आप सोच लीजिए कि इस तरीके का भी पर्सनालिटी डिसऑर्डर होता है, तो आखिर इसका अर्थ क्या होता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए व्यक्ति में आत्मविश्वास की कमी होना, ऑप्शन बी तिरस्कार की भावना, ऑप्शन सी व्यक्ति में अधिक सतर्कता होना, ऑप्शन डी हास्य की अक्षमता। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ इकहत्तर का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. व्यक्ति में आत्मविश्वास की जब कमी हो जाती है तो उसे हम कहते हैं डिपेंडेंट पर्सनालिटी डिसऑर्डर।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 872 जो आपके सामने है, क्या कहता है कि दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम के किस अध्याय में मतदान में सुगम्यता की बात की गई है। मतदान में जो दिव्यांग बच्चे होते हैं ना, वोट डालने की जो एक्सेसिबिलिटी है उसकी बात की गई है। तो आखिर जो R P W D act है वो मतलब किसमें की गई है, मतलब किस अध्याय में की गई है। तो 872 का देखते हैं, ऑप्शन ए अध्याय 10 यानी कि चैप्टर 10, ऑप्शन बी अध्याय दो यानी कि चैप्टर 2, ऑप्शन सी अध्याय 12 यानी कि चैप्टर 12, ऑप्शन डी अध्याय 8 यानी कि चैप्टर 8। तो क्वेश्चन नंबर 872 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, chapter 2 में बात की गई यानी कि अध्याय 2 में बात की गई। अब देखिए ये आ गया आपके सामने जो कि कथन से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं इस समय, DSSSB में तो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिलहाल देखिए क्वेश्चन नंबर 873 क्या कहता है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। हमारे पास दो कथन है। कथन पहला, कान का सबसे संवेदनशील हिस्सा कान की नहर है, कान की नहर मतलब ईयर कैनाल। कथन दूसरा, कान का पर्दा यानी कि ईयर ड्रम कान के अंतः भाग में पाए, अंतः भाग मतलब इनर ईयर में। तो इन दोनों कथनों में क्या है, हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी दोनों कथन सॉरी केवल पहला कथन गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 873 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, दोनों कथन गलत हैं। अब देखिए एक और आपके सामने है क्वेश्चन जो कि कथन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 874 क्या कहता है कि अक्षमता पैर में चोट को दर्शाता है। कथन पहला कहता है अक्षमता पैर में चोट को दर्शाता है। कथन दूसरा कि विकलांगता केवल कार्यात्मक समस्या को दर्शाता है। अक्षमता, क्षति, अक्षमता, विकलांगता पर बहुत ही अच्छा कंसेप्चुअल वीडियो बनाया हूँ, आप उसे देखेंगे कभी ज़िंदगी में कभी आपको कॉन्सेप्ट भूलेंगे नहीं और आप कभी भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा आप कर पाएंगे। फिलहाल यहाँ देखते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत है, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 874 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्या कहता है, दोनों कथन गलत हैं। और क्यों गलत हैं? क्योंकि अक्षमता पैर में चोट को नहीं, अक्षमता कार्यात्मक समस्या को दर्शाती है और विकलांगता केवल कार्यात्मकता को नहीं, विकलांगता जब बहुत सारी समस्याओं का समूह हो जाता है तो उसे विकलांगता कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 875 क्या कहता है कि बेंचमार्क विकलांगता का अर्थ है। आप सुनते हैं ना, बोले साहब बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, बेंचमार्क, अब इसका मतलब क्या होता है, चलिए देख लेते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए शारीरिक रूप से अक्षम बालक, ऑप्शन बी शैक्षिक रूप से पिछड़ा बालक, ऑप्शन सी व्यक्ति में कम से कम चालीस प्रतिशत की विकलांगता, ऑप्शन डी जो व्यक्ति टेबल पर ना बैठ पाता हो। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचहत्तर का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. कम से कम एटलीस्ट फोर्टी परसेंट होना चाहिए डिसेबिलिटी का, तभी जा करके हम उसको बेंचमार्क डिसेबल्ड कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ छिहत्तर, क्वेश्चन नंबर आठ सौ छिहत्तर क्या कहता है देखते हैं हम। कहता है कि D E P W D का पूर्ण रूप क्या है। अब सुनते हैं ना हमेशा D E P W D, हालांकि आपको पता होगा, लेकिन बहुत सारे लोग D E P W D सुनते तो हैं लेकिन फिर भी समझ में नहीं आता। तो चलिए देख लेते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A director of empowerment of persons with disabilities, option B department of empowerment of persons with disabilities, option C department of empowerment of percentage of disabilities, option D district level environment of persons with disabilities. Question number आठ सौ छिहत्तर का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्या कहता है कि department of empowerment of persons with disabilities. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भाई साहब मनोविदालिता क्या है, what is schizophrenia, क्या है ये। आठ सौ सतहत्तर क्वेश्चन, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए गंभीर मानसिक रोग, ऑप्शन बी गंभीर वाणी संबंधी विकार, ऑप्शन सी गंभीर मोटर मोटर मतलब ये जो पानी वाला चलता है वो नहीं, मोटर मतलब हमारी जो मसल्स होती हैं वो बेहतर हैं कि नहीं, वो मोटर है। हमारा हाथ जितना अच्छे से, आपका जानते हैं मोटर स्किल बहुत अच्छा है तभी आप बाल्टी उठा पाते हैं, मग उठा पाते हैं, पेन को पकड़ पाते हैं। आपका मोटर स्किल अच्छा नहीं होगा ना तो सब कुछ नहीं उठा पाएंगे आप। ऑप्शन डी देखिए गंभीर चलन संबंधी समस्या, जो चलन संबंधी यहाँ पर सीरियस ड्राइविंग प्रॉब्लम हो गया है, तो यहाँ पर चलन मतलब फिजिकल जो चलने फिरने से रिलेटेड होता है वो है। फिलहाल यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ सौ सतहत्तर का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. गंभीर मानसिक रोग, जिसे हम क्या कहते हैं, मेंटल इलनेस भी कहते हैं, जिसे हम लोग पागल भी कहते हैं। तो इस तरीके का जो होता है समस्या उसे मनोविदालिता कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ अठहत्तर, बहुत सिंपल सा बहुत छोटा सा सवाल है जो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ सौ अठहत्तर का क्वेश्चन कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से। आपको पता है ऐसे प्रश्न जरूर आते हैं, इसलिए ऐसे सीरीज में मैराथन में लिए गए हैं, ऐसे पूछता जरूर है। देखिए पैटर्न लगभग यही रहता है, थोड़ा सा कभी शब्द बदल जाते हैं, कभी क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल जाता है, तो कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, सब कुछ अच्छा होगा।
तो इसमें देखिए पहला जो पद है कि आइडिया, जैसे आइडिया क्या है, एक एक्ट है, मतलब आइडिया सिम नहीं है, आप इस चीज़ को बहुत अच्छे जानते होंगे। आइडिया क्या है, एक एक्ट है, अधिनियम है। तो फिर रमसा क्या है, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए एक एजेंसी है, ऑप्शन बी एक योजना है, ऑप्शन सी एक संगठन है, ऑप्शन डी एक अधिनियम है। तो क्वेश्चन नंबर 878 का जो सही जवाब है option B is the correct answer. RAMSA क्या है, एक स्कीम है। 878 का बी। सवाल किसी भी तरीके का आ सकता है, कोई बुराई नहीं है, ध्यान रखिएगा, एकदम सब कुछ जानिए। सवाल के तरीका, पूछने का तरीका, बहुत कुछ है। क्वेश्चन नंबर आठ सौ उन्यासी क्या कहता है, देखते हैं कि भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी होती हैं और इसे शिक्षक द्वारा डॉट डॉट के रूप में समझा जाना चाहिए या देखा जाना चाहिए। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए भाषाई समस्या, ऑप्शन बी शैक्षणिक बाधा, ऑप्शन सी साधन यानी कि रिसोर्सेज, ऑप्शन डी प्रेरणा यानी कि मोटिवेशन। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ उन्यासी का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. C correct है, रिसोर्सेज यानी कि जो साधन के रूप में समझा जाना चाहिए। अरे भैया बहुभाषी आ जाएंगे तो हम भी सीख लेंगे दूसरी भाषा, दूसरे बच्चे भी सीख लेंगे, तो एक रिसोर्सेज ना हो गया, तो ये ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 880 देखिए क्या कहता है, कहता है कि व्यामोह का अर्थ है, मीनिंग ऑफ डिल्यूजन। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शारीरिक विकार यानी कि फिजिकल डिसऑर्डर, ऑप्शन बी व्यवहारिक विकार यानी कि बिहेवियरल डिसऑर्डर, ऑप्शन सी गलत विश्वास यानी कि फॉल्स बिलीफ्स, ऑप्शन डी आत्मसात यानी कि एसिमिलेशन। तो क्वेश्चन नंबर 880 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, false belief. ये बहुत खतरनाक समस्या है, इसलिए आप लोग भी बच करके रहिए। अगर कोई जैसे कि कोई चीज़ गलत भी करता है ना तो आप उसे विश्वास में लगे रहते हैं, नहीं नहीं वो सही है, सही है, सही है। ये इतना खतरनाक समस्या है, अगर ये किसी व्यक्ति में हो जाता है तो दूर करने में कभी भी उसको सही उदाहरण भी दीजिए वो कभी भी समझ नहीं पाएगा। और आजकल आप जानते हैं कि बहुत सारे हमारे समाज में ऐसे लोग हैं और ऐसी घटनाएं घट रही हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 881 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 881 को हम देखते हैं, क्या कहता है ये कि भावनात्मक अशांति, जो इमोशनल जो डिस्टरबेंस होता है, भावनात्मक अशांति और दर्दनाक मस्तिष्क की चोट जैसी समस्या किस अधिनियम में शामिल है। यानी कि जो emotional disturbance and traumatic brain injury किस अधिनियम में शामिल है। बहुत ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा। आप जानते हैं कि बहुत सारे अधिनियम होते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए विकलांग व्यक्ति शिक्षा अधिनियम जो आइडिया एक्ट है, ऑप्शन बी भारतीय लुनासी एक्ट जिसे हम इंडियन लुनासी एक्ट कहते हैं, ऑप्शन सी विकलांगजन अधिनियम persons with disabilities act, option D भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम rehabilitation council of India act. तो क्वेश्चन नंबर 881 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, जो आइडिया एक्ट है, individuals with disabilities education act, इसी में ये समस्या निहित है, ध्यान रखिएगा।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ बयासी, देखते हैं क्या कहता है ये कि यदि कोई शिक्षिका, यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर लें तो विद्यार्थियों को ऐसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए जिनमें हों, क्या हों। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बहुविकल्पीय प्रश्न वाले स्तरीकृत कार्यपत्रक, ऑप्शन बी प्रत्यय स्मरण, रटना और समझना। रटना का मतलब यहाँ पर रटना है, ध्यान रखिए, इसका मतलब क्या है, रटना, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी क्या कहता है, ड्रिल और अभ्यास। ऑप्शन डी पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ, क्वेश्चन नंबर आठ सौ बयासी का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. क्योंकि पूछेगा, तर्क करेगा, निर्णय लेगा तो इससे क्या होगा, समस्या समाधान की क्षमता विकसित हो जाएगी, कौशल प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरासी क्या कहता है कि निम्नलिखित संरचनाओं में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किसकी वकालत करता है। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए एकीकृत शिक्षा, ऑप्शन बी पृथक्करण यानी कि सेग्रीगेशन, ऑप्शन सी समावेशी शिक्षा इंक्लूसिव एजुकेशन, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ the. तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरासी का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. अब देखिए ये एक नया सवाल जो कि आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, लेकिन आपको जानना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरासी कि आइडिया में कितने सिद्धांतों का वर्णन है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दस प्रिंसिपल्स यानी कि टेन प्रिंसिपल्स, दस सिद्धांत। ऑप्शन बी ट्वेल्व प्रिंसिपल्स यानी कि बारह सिद्धांत। ऑप्शन सी सिक्स प्रिंसिपल्स यानी कि छह सिद्धांत। ऑप्शन डी एट प्रिंसिपल्स यानी कि आठ सिद्धांत। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरासी का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. अब देखिए एकदम एक से बढ़कर बढ़िया क्वेश्चन आपके लिए जो एग्जाम में आते जाते रहते हैं, मुलाकात हो सकती है आपकी, तो देख लीजिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचासी क्या कहता है कि भाषणों में यानी कि स्पीच में, भाषणों के अधिगम में यानी कि जो हमारा जैसे कि स्पीच होता है, अगर उसमें लर्निंग में उसको हमें सीखना है किसी के उच्चारण को शुद्ध करने के लिए निम्नलिखित को प्रयोग में ला सकते हैं। यानी कि स्पीच में लर्निंग अगर करना है हमें तो उच्चारण को शुद्ध करना है तो क्या कर सकते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए किसको प्रयोग में ला सकते हैं, टेप रिकॉर्डर को, ऑप्शन बी रेडियो को, ऑप्शन सी ओवरहेड प्रोजेक्टर को, ऑप्शन डी टीवी को। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचासी का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, tape recorder. क्यों? अरे भैया टेप रिकॉर्डर को पहले अच्छा रिकॉर्ड कर लो, बाद में अपने सब बार बार सुनते रहो, बार बार बोलते रहो तो सुधार होता रहेगा। रेडियो क्या है भैया, जब चैनल चलेगा तभी आएगा, ओवरहेड प्रोजेक्टर जब ऑन करोगे तब होगा। टीवी क्या है, वो जिस समय आ रहा होगा जो जी सिनेमा दुनिया भर का उस समय पकड़ाओगे तब चलेगा, नहीं तो टेप रिकॉर्डर क्या है, रिकॉर्ड कर लो, आप हमेशा उसको सीखते रहो, बोलते रहो, कोई दिक्कत ही नहीं है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ, आठ सौ छियासी क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ, सॉरी, आठ सौ छियासी, एट एट सिक्स, देखिए भैया क्वेश्चन बेहतरीन है आपके लिए कि पारिस्थितिकी तंत्र सिद्धांत किसने दिया, इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी। हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A Douglas, option B Watson, option C Bronfenbrenner, option D Skinner. तो क्वेश्चन नंबर 886 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. ये देखिए आ गया फिर से एक बेहतरीन आ, कथन संबंधित प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 887 है, 887। तो निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। हमारे पास पहला कथन है कि सीबीआर को WHO द्वारा परिभाषित किया गया। कथन दूसरा, N I E P I D यानी कि national institute for the empowerment of persons with intellectual disabilities Secunderabad में स्थित है। तो अब ये दोनों कथन सही हैं कि गलत है, देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 887 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, दोनों कथन सही है। सीबीआर को WHO द्वारा ही डिफाइन किया गया है और N I E P I D Secunderabad में स्थित है। आप जानते हैं इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी से रिलेटेड है ये। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर 888, क्वेश्चन नंबर 888 क्या कहता है कि निम्नलिखित में से क्रियात्मक सामग्री है, एक्टिविटी एड्स कौन सा है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए क्षेत्र भ्रमण यानी कि field trip, option B graph यानी कि ग्राफ तो हम देखते हैं, option C chart, option D उपयुक्त सभी, ऑल ऑफ the. तो क्वेश्चन नंबर 888 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, field trip. ध्यान रखिएगा, पता चले कि बोले सर हम तो ग्राफ भी बनाते हैं ना, चार्ट भी, चार्ट में ग्राफ बनाते हैं ना, तो क्यों नहीं है? तो ये सब नहीं है। ग्राफ क्या है, ग्राफ हो गया, कुछ बना हुआ चार्ट हो गया, इन्हें क्या हम देखते हैं। तो जो क्रियात्मक जिसमें हम खुद एक्टिविटी करते हैं वो क्या है, फील्ड ट्रिप। फील्ड ट्रिप में देख के कर सकते हैं, नहीं जाना पड़ेगा आपको, एक्टिविटी करना पड़ेगा। इसलिए 888 का क्या है, option A is the correct answer. अब देखिए 889 देखिए, थोड़ा सा बड़ा है, बहुत ध्यान से इसको देखिएगा किस अर्थ में कहा जा रहा है।
थोड़ा सा बहुत छोटा हो जा रहा है, मैं बोल ले, बोल, बोलूँगा तो आप समझ पाएंगे। क्वेश्चन नंबर आठ सौ नवासी क्या कहता है कि एक शिक्षिका की कक्षा में कुछ शारीरिक अक्षमता वाले बच्चे हैं, निम्नलिखित में से उस, उसके लिए क्या कहना सबसे उचित होगा? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, पहिया कुर्सी वाले बच्चे हॉल में जाने के लिए अपने समन्वयक साथी बच्चों से मदद ले सकते हैं। ऑप्शन बी, शारीरिक रूप से, शारीरिक रूप से असुविधाग्रस्त बच्चे कक्षा में ही कोई वैकल्पिक गतिविधि कर सकते हैं। ऑप्शन सी, मोहन खेल के मैदान में जाने के लिए आप अपनी बैसाखियों का प्रयोग क्यों नहीं करते? ऑप्शन डी, पोलियोग्रस्त बच्चे अब एक गाना प्रस्तुत करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ नवासी का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. एक बात का ध्यान दीजिए, कभी-कभी कुछ चीज़ें जब नहीं होता है तो हम क्या करते हैं कि उनको वैकल्पिक गतिविधि करने के लिए दे देते हैं, लेकिन ये तो एक प्रकार का डांटना हो गया कि क्यों नहीं करते इस चीज़ का प्रयोग। तो ज़रूरी है कि हम उसको वैकल्पिक विधि, अरे भैया ये बताओ, चलो ठीक है, हालांकि आजकल कोई भी गेम हर व्यक्ति खेल सकता है, लेकिन अगर प्रेजेंट में अल्टरनेटिव है तो उसका प्रयोग कर दें। ये आज की स्थिति में जो इंक्लूसिव सिचुएशन हो गया है, चाहे खेल में हो चाहे जिसमें, आजकल व्यवस्थाएं हो गई हैं, लेकिन पहले हम हर चीज़ें अल्टरनेटिव किया करते थे। उसी दृष्टिकोण से बोर्ड इसको सही क्वेश्चन का जो आंसर है वो यही मानता है। अभी भी जैसे जैसे हमारे पास टेक्नोलॉजी, जैसे जैसे हमारे पास फिलॉसफी, हमारा दर्शन, हमारे विचार, हमारे चिंतन बदलते जाते हैं, वैसे वैसे हमारे जो आंसर होते हैं उनमें चेंजेस आते जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 890 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 890 क्या कहता है कि निम्नलिखित में से पाठ्य योजना को प्रभावित करने वाले कारक नहीं है। देख लीजिए बहुत ध्यान से, 890 की पाठ्य योजना को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। ऑप्शन ए शिक्षण विधि यानी कि टीचिंग मेथड, ऑप्शन बी विषय की प्रकृति, ऑप्शन सी अभिभावक की पृष्ठभूमि, ऑप्शन डी टीएलएम। तो क्वेश्चन नंबर 890 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. अरे भैया यहाँ पर माता पिता का क्या रोल है, पढ़ना तो विद्यार्थियों को है, तो यहाँ पर फिलहाल बेटर ऑप्शन is सी। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन आपका दिमाग खाते हैं। आठ सौ इक्यानवे क्या कहता है कि सनबर्ग संबंधित है। अब सनबर्ग क्या है, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए त्वचा से संबंधित है, ऑप्शन बी संज्ञान यानी कि कॉग्निशन से संबंधित है, ऑप्शन सी मांसपेशी से संबंधित है, ऑप्शन डी आंख यानी कि आई से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ इक्यानवे का जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए सनबर्ग, यानी कि जैसे कि जो सूरज वगैरह होता है ना, तो हमें गालों में या उसमें जलन होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, सनबर्ग कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ बानवे, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ सौ बानवे क्या कहता है, हम इसे देखते हैं।
कहता है कि बुलिंग संबंधित है। आठ सौ बानवे कहता है कि बुलिंग, बुलिंग यानी कि क्या अर्थ होता है? ऑप्शन ए वांछित व्यवहार से, ऑप्शन बी अवांछित व्यवहार से, ऑप्शन सी स्वयं में खोए रहने से, ऑप्शन डी संप्रेषण से। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ बानवे का जो सही जवाब है option B is the correct answer, अवांछित व्यवहार से। जो अनडिजायरेबल बिहेवियर होता है, उचित व्यवहार नहीं होता है, उसे ही हम कहते हैं बुलिंग। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरानवे। क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरानवे क्या कहता है कि सुगम्यता का अर्थ है, ऑप्शन ए क्षमता को बढ़ाना, ऑप्शन बी क्षमता वाला व्यक्ति, ऑप्शन सी क्षमता का उपयोग, ऑप्शन डी क्षमता को सुरक्षित करना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरानवे का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. क्यों सी सही है? अरे भैया सुगम्यता का मतलब होता है एक्सेसिबिलिटी, जहां उसको आने जाने में दिक्कत ना हो। तो आने जाने में दिक्कत वहीं नहीं होगी जहां क्षमता का उपयोग होगा। अगर उसके पास जो क्षमता है और उपलब्ध वातावरण में वो आवागमन नहीं कर सकता, या किसी भी क्षेत्र का व्यक्ति हो, अगर उससे संबंधित अपनी क्षमता का प्रयोग वातावरण में नहीं कर सकता, इसका मतलब एक्सेसिबिलिटी नहीं है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरानवे, क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरानवे क्या कहता है? थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, चलिए हो गया छोटा, मैं बोल देता हूं, चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरानवे क्या कहता है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सी विकलांगता विकलांगजन अधिनियम में शामिल नहीं है? अब ले पीडब्ल्यूडी एक्ट में शामिल ही नहीं है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए स्वलीनता, ऑप्शन बी अधिगम क्षमता, ऑप्शन सी बधिरांधता, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरानवे का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. क्यों? सभी शामिल नहीं हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। सवाल कैसा भी आ सकता है, बस आपको दिमाग खाएगा, आप पढ़े नहीं होंगे, तारे गिनते रहिए दिन में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ पंचानवे क्या कहता है कि विश्व विकलांग दिवस थर्ड दिसंबर 2006 का मुख्य थीम क्या था? अब ले सोचो अगर ऐसा आ गया तो क्या होगा। तो एक बार थीम भी आप कभी भी जानते हैं, रटिए मत। कुछ चीजें मान लीजिए कि सेशन याद नहीं होता तो चलो रट लो, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए। ये भी आप पढ़ लीजिए सभी। किन तरीके दो, दो हज़ार छः की बात है तो बहुत पहले से चल रहा है, तो किस किस का क्या थीम था पूछ लेगा तो कोई बुराई थोड़ी है। तो विश्व विकलांग दिवस थर्ड दिसंबर 2006 का मुख्य थीम क्या था? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए ई सुगमता यानी ई एक्सेसिबिलिटी, ऑप्शन बी सतत विकास प्रौद्योगिकी का वादा, ऑप्शन सी स्वतंत्र जीवन और सतत आजीविका, ऑप्शन डी विकलांग व्यक्तियों के लिए अच्छा काम। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचानवे का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, e accessibility, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड एक्सेसिबिलिटी होती है उसकी बात की गई थी 2006 में। अब देखिए तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ छियानवे कहता है, या क्या कहता है, बहुत ध्यान से देखिए। कहता है कि सिस्टिक फाइब्रोसिस का अर्थ है, देखिए आठ सौ छियानवे सिस्टिक फाइब्रोसिस का क्या अर्थ है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पेट की नसों से संबंधित समस्या, ऑप्शन बी मानसिक रूप से समस्या, ऑप्शन सी फेफड़ों और पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचाने वाले एक जानलेवा विकार, ऑप्शन डी बच्चों से संबंधित प्रत्यक्षण विकार यानी कि परसेप्शन डिसऑर्डर। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ छियानवे का जो सही जवाब है option C, C is the correct answer, फेफड़ों और पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचाने वाला एक जानलेवा विकार है ये, ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तानवे, क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तानवे क्या कहता है, बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए कि न्यास का अर्थ क्या है। हम देखते हैं ना भाई साहब, इसका न्यास हो गया, राष्ट्रीय न्यास अधिनियम, तो उसका न्यास का क्या मतलब है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दिव्यांगजनों की समस्याओं का समाधान, ऑप्शन बी समाज में प्रचलित अंधविश्वास को दूर करना, ऑप्शन सी स्वलीनता, सीपी, एमआर एवं एमडी लोगों का कल्याण। सीपी मतलब सेरेब्रल पॉल्सी, एमआर मतलब मेंटल रिटार्डेशन जिसे हम इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी कहते हैं, एवं एमडी मतलब मल्टीपल डिसेबिलिटी लोगों का कल्याण, ऑप्शन डी न्यायालय की स्थापना। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तानवे का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. और ऐसा क्यों है? क्योंकि जो राष्ट्रीय न्यास अधिनियम में न्यास का मतलब है, हालांकि कल्याण भी केवल हो सकता है, बट यहां पर करेक्ट ऑप्शन is C. अब देखिए फिर से आ गया आपके लिए आठ सौ अट्ठानवे, जो कि रिलेटेड है आपके कथन से। क्वेश्चन नंबर आठ आठ सौ अट्ठानवे क्या कहता है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। बिल्कुल करिए। कथन पहला क्या है कि एनसीईआरटी का संस्था संस्थापक भारत सरकार है। कथन दूसरा, आइडिया का संस्थापक संयुक्त राज्य अमेरिका है। अब ये सही है कि गलत देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ अट्ठानवे में चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ अट्ठानवे का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, दोनों कथन सही हैं।
सवाल किसी भी तरीके से आ सकता है, लेकिन पैटर्न यही रहता है। ध्यान रखिए बिल्कुल दिमाग में, रटिए मत, समझिए चीज़ों को, सब कुछ सही होगा। क्वेश्चन नंबर आठ सौ निन्यानवे देखिए कि जब शिक्षक एक समाधान के रूप में भूमिका निभाता है तब वह, ध्यान रखिएगा सवाल भी पूछ रहा है कि जब एक शिक्षक, जब शिक्षक एक समाधान के रूप में भूमिका निभाता है तब वह क्या कर रहा होता है। ऑप्शन ए केवल समस्या की जानकारी लेता है, ऑप्शन बी केवल बेहतर भाषण देता है, ऑप्शन सी विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करता है, ऑप्शन डी विद्यार्थियों से केवल वार्तालाप करता है। अब आप इसमें तो उत्तर समझ ही गए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर आठ सौ निन्यानवे का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करता। जहां पर केवल शब्द जुड़ा है और सवाल में है पॉजिटिव रूप में, सवाल सकारात्मक है तो केवल वाले सभी ऑप्शन गलत हो जाते हैं, तो ध्यान रखिए। आप देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ, हमारे पास चार ऑप्शन हैं, क्या हैं? नौ सौ वाला क्वेश्चन तो पढ़ लें कि व्यावसायिक प्रशिक्षण और स्वरोजगार किसके अंतर्गत आता है। क्या बात है, क्वेश्चन देखिए, ऐसे ही क्वेश्चन आ जाते हैं कि व्यावसायिक प्रशिक्षण और स्वरोजगार किसके अंतर्गत आते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अधिकारहीनता, ऑप्शन बी सरकारी नीतियां, ऑप्शन सी कौशल विकास और रोजगार, ऑप्शन डी शारीरिक विकास और प्रशिक्षण। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ का सही जवाब है option C is the correct answer, कौशल विकास और रोजगार जो है इसी के अंतर्गत आता है। तो ये आज के पचास क्वेश्चंस I hope आपको आ, पसंद आए होंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, मैराथन क्लास आपको कैसी लगी। आप सभी को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट मैराथन क्लास में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके दोस्त भी कुछ न कुछ जानकारी हासिल कर लें। अकेले अकेले इंक्लूजन नहीं कहलाता। Thank you so much, जय हिंद सभी को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।